नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों ऑफ कोर्स हम आज ही अभी बात करने वाले हैं कल के मैच के बारे में, जो कि खेला जाएगा केकेआर वर्सेस राजस्थान रॉयल्स के बीच, मतलब Kolkata Knight Riders versus Rajasthan Royals के बीच। तो दोस्तों ये आईपीएल 2021 का है जो है अठारहवां मुकाबला रहेगा, मतलब एटीन्थ मैच रहेगा दोस्तों। आ, तो दोस्तों कल डबल हेडर नहीं है, कल सिंगल ही मैच है और परसों जो है मतलब संडे को जो है डबल हेडर है, दो मैचेस रहेंगे, दोनों के आपको वीडियोस मिल जाएंगे मेरे इस पे। तो ठीक है दोस्तों, चलिए बात करते हैं कल के मुकाबले के बारे में, इस मुकाबले के वेन्यू के बारे में, हेड टू हेड के बारे में, पिच रिपोर्ट देख लेंगे दोस्तों, टीम न्यूज़ देखेंगे, टीम परफॉर्मेंस ज़रूर देख लेंगे, प्लेइंग इलेवन की बात कर लेंगे, हॉट पिक्स देखेंगे हमारे और हाई परफॉर्मर्स मतलब जो मैच विनर प्लेयर रहे हैं उनको भी ज़रूर हम देखेंगे। तो दोस्तों उससे पहले मैं अगर बता दूं आपको, आपने अभी तक मेरा चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। Telegram के चैनल का भी लिंक मिल जाएगा दोस्तों आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, प्लीज़ ज्वाइन कर लीजिए ताकि रन टाइम जो अपडेट्स है, ज़रूरत है तो ही मैं अपडेट्स प्रोवाइड करता हूँ दोस्तों, क्योंकि ऑलरेडी टीम्स में देता हूँ। अगर कुछ अनएक्सपेक्टेड चेंजेस है तो ही ज़्यादा रन टाइम हम चेंजेस करते हैं, बट वही है आजकल अनएक्सपेक्टेड चेंजेस देखने मिल रहे हैं, इसी वजह से ज़रूरत है कि आप Telegram चैनल भी ज्वाइन कर लीजिए। तो ठीक है दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं वेन्यू के बारे में। तो वेन्यू है वानखेड़े स्टेडियम मुंबई। जी हाँ, और एक मुकाबला वानखेड़े स्टेडियम में खेला जाने वाला है। अगर पिच की बात की जाए तो जैसे कि हर बार का है, पिच मोस्टली बैटिंग फ्रेंडली है दोस्तों, बट बॉलर्स के लिए थोड़ा बहुत फर्स्ट इनिंग में कुछ रहेगा, स्विंग नहीं बट स्पिन मिल सकता है दोस्तों, बट ज़्यादातर बैटिंग फ्रेंडली पिच है। सेकंड इनिंग में तो बॉलर के लिए कुछ भी नहीं है दोस्तों, क्योंकि ड्यू फैक्टर भी आने वाला है। तो बैक बैटिंग सेकंड जो है मोस्टली लेना प्रेफर करेंगी टीम जो टॉस जीतेगा वो, आ, क्योंकि ज़्यादा चेस जो है अच्छी तरह से हो रहा है। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर अगर देखा जाए तो 180 का है दोस्तों। अभी के आईपीएल 2021 में ही 180 का एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर रहा है वानखेड़े की इसमें। तो जो चेसिंग कर रहे हैं दोस्तों, देखिए ये एक फैक्टर है जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि जो चेस कर रही है, जो टीम चेस कर रही है वो पांच बार जीती है जबकि सिर्फ तीन बार ही आ रही है। मतलब जो चेस कर रहा है वो आराम से यहाँ पे रन बना के स्कोर कर पा रहा है दोस्तों। तो इसी वजह से जो भी टॉस जीतेगा बैटिंग फर्स्ट नहीं करेगा, बैटिंग सेकंड लेना पसंद करेगा, क्योंकि बॉलिंग के लिए भी जैसे मैंने बताया आपको कि स्पिनिंग के लिए भी ड्यू आ सकता है, तो हाथ में से गेंद छूटती है दोस्तों, जो रिस्क स्पिनर होते हैं उनको तो ज़्यादा दिक्कत हो जाती है, इसी वजह से चेसिंग करना ही टीम पसंद करेगी। चलिए हेड टू हेड की बात करते हैं अभी। देखिए दोस्तों यहाँ पे हेड टू हेड दिख रहे हैं कि 23 मैचेस दोनों के बीच, मतलब केकेआर वर्सेस राजस्थान रॉयल्स अभी तक खेली गई है, जिसमें से 12 बार केकेआर ने बाजी मारी है तो वही 10 बार राजस्थान रॉयल्स ने भी जीती जीत हासिल की है दोस्तों। और एक जो मैच है उसका कोई रिजल्ट नहीं आया था। मतलब देखिए यहाँ पे कांटे का मुकाबला तो नहीं है बट अराउंड बराबर है, बारह बयाम दस तो ओके ओके है दोस्तों, ज़्यादा कोई ऐसा कुछ नहीं कि बहुत ज़्यादा पलटा किसी का भारी है, बट ऑफकोर्स केकेआर दो मैचेस ज़्यादा जीता है तो थोड़ा सा परसेंटेज वाइज उनके साथ जा सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, आगे बात करते हैं न्यूट्रल वेन्यूज पे अगर मैचेस हुई है दोनों की, जैसे कि अभी भी न्यूट्रल पे होने वाली है, तो आठ मैचें दोनों में खेली है, जिसमें राजस्थान रॉयल्स पांच बार जीती और कोलकाता नाइट राइडर्स तीन बार जीती है। मतलब यहाँ पे अगर देखा जाए तो राजस्थान का पलटा भारी अगर न्यूट्रल वेन्यूज की बात की जाए तो। और ऑलरेडी जैसे कि आपको पता ही है, मुंबई ये केकेआर का भी होम ग्राउंड नहीं है और राजस्थान का भी होम ग्राउंड नहीं है, और मतलब न्यूट्रल वेन्यू है, तो राजस्थान रॉयल्स को यहाँ पे परसेंटेज वाइज बढ़त मिलती है दोस्तों। चलिए टीम परफॉर्मेंस बात करते हैं आईपीएल 2021 में कैसा रहा है दोनों टीम का। तो सबसे पहले बात करते हैं कोलकाता नाइट राइडर्स की, जिन्होंने पहला मैच तो जीता था दोस्तों, बट लगातार तीन हार लेके आ रहे हैं वो, मतलब विन लॉस लॉस लॉस। तो चार मैच में से सिर्फ एक मैच में जीत पाए और तीन मैचेस में हार का सामना करना पड़ा है। मतलब only around twenty five percent you can say कि उनका विनिंग परसेंटेज रहा है। और अगर बात की जाए, सॉरी यहाँ पे एम आई नहीं, यहाँ पे आर आर है, तो अगर आर आर की बात की जाए दोस्तों तो आर आर का भी सेम ही है। पहली मैच हारे हारे थे, दूसरी जीते, फिर से दो लगातार मैचेस हार के आ रहे, मतलब उनका भी लॉस विन लॉस लॉस, मतलब चार में से सिर्फ एक बार जीते, तो इनका भी अराउंड ट्वेंटी फाइव परसेंट है। दोनों का बराबर परफॉर्मेंस रह रहा है दोस्तों। तो देखते हैं कल कौन बाजी मारता है और कौन आगे जाता है। तो पिछले मैच में केकेआर की तरफ से थोड़े पॉजिटिव पॉइंट्स मिले थे, क्योंकि आंद्रे रसेल और पैट कमिंस दोनों बैटिंग में अच्छे दिखे दोस्तों, और जो कार्तिक है उन्होंने भी अच्छा साथ निभाया, तो उन्होंने भी अराउंड चालीस रन बनाए थे। तो बैटिंग अभी मिडल ऑर्डर जो है टच में आता हुआ नजर आ रहा है दोस्तों। बट आरआर के लिए मिडल ऑर्डर थोड़ा दिक्कत साबित हो रहा है, क्योंकि कोई अच्छा बल्लेबाजी करता हुआ नजर नहीं आ रहा। बट पिछले मैच में इनको भी पॉजिटिव मिला कि तेवतिया ने रन बनाए, जो हमारे रियान पराग है उन्होंने रन बनाए, मॉरिस नहीं चल पाए, थोड़े से उनादकट ने पिछले मैच के पिछले मैच में रन बनाए थे, बट उनको रखा नहीं अभी टीम में। तो थोड़े पॉइंट पॉजिटिव पॉइंट इनके तरफ भी आए दोस्तों। दुबे भी थोड़े से फॉर्म में नजर आए, तो दोनों के मिडल ऑर्डर जो अच्छे खेल नहीं रहे थे अभी थोड़े फॉर्म में आते हुए नजर आ रहे हैं। तो देखते हैं दोस्तों, चलिए हाई परफॉर्मेंस हाई परफॉर्मेंस दोनों टीम की तरफ से अभी तक कौन कौन रहे। तो केकेआर की बात करते हैं सबसे पहले, ऑफकोर्स राणा जी सबसे ज्यादा रन उन्होंने अभी तक केकेआर की तरफ से बनाए, दो हाफ सेंचुरीज लगा चुके हैं दोस्तों। अगर त्रिपाठी है, त्रिपाठी ने एक हाफ सेंचुरी लगाया, बट बाकी भी दो मैचेस में जो अच्छे टच में दिखे थे। शुभमन गिल कुछ टच में नहीं नजर आ रहे दोस्तों, बट एक बार थर्टी थ्री रन उन्होंने स्कोर किए थे। बट ऑफकोर्स शुभमन गिल बहुत अच्छे बैट्समैन है दोस्तों, बहुत टैलेंटेड बैट्समैन है, कभी भी फॉर्म में रिटर्न आ सकते हैं। और आंद्रे रसल जिनकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है अभी केकेआर को, वो पिछले मैच में फॉर्म में आए, उन्होंने 22 बॉल्स में 54 रन का एक धुआंधार पारी खेला दोस्तों। तो ज़रूर आरआर जो आंद्रे रसेल है वो भी अभी टच में नजर आ रहा है बैटिंग में भी। तो पैट कमिंस भी पिछले मैच में अच्छे खेले दोस्तों, 34 बॉल में 66 रन बना दिए और अपने 15 करोड़ को थोड़ा सा उन्होंने न्याय दिया है दोस्तों। तो ठीक है, बॉलिंग की बात करते हैं, बॉलिंग में ज़्यादा कोई ज़्यादा बेटर नहीं कर रहा है, बट प्रसिद्ध कृष्णा ने एक बार दो विकेट लिए थे, कमिंस ने दो विकेट एक बार चटकाए, रसेल आए थे एक बार पाँच विकेट लिए थे, चक्रवर्ती थोड़े अभी टच में आ रहे हैं, अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, उन्होंने भी दो विकेट एक बार चटकाए थे। तो ज़्यादा कुछ बॉलिंग के लिए बहुत है नहीं के के आर के पास, तो ज़्यादा उनकी बॉलिंग पे हम भरोसा नहीं करेंगे। अगर राजस्थान रॉयल्स की बात की जाए तो उनकी बैटिंग की बात करते हैं, संजू सैमसन अच्छे फॉर्म में नजर आए फर्स्ट इनिंग में, फर्स्ट मैच में 119 स्कोर किए, उसके बाद कुछ ज़्यादा अच्छा कर नहीं पाए दोस्तों, बट ऑफकोर्स टच में हैं, बट बड़े शॉट लगाने के चक्कर में आउट हो रहे हैं। डेविड मिलर ने एक अच्छा पारी खेला था दोस्तों, 62 बनाए थे। मॉरिस उतना ही जो एक मैच विनिंग किया था उन्होंने 18 बॉल में 36 लगाए थे, उतना ही खेल पाए, उसके बाद उन्होंने भी कुछ अच्छा बैटिंग नहीं किया। बटलर अच्छे फॉर्म में है दोस्तों, अच्छा बैटिंग कर रहे हैं, बट बड़ी पारी खेलने में आ, उनको अभी तक ये मिला नहीं है, तो आ, मतलब जो है दिक्कत उनका अभी तक एक भी हाफ सेंचुरी मिला नहीं है, 49 उनका हाई स्कोर अभी तक रहा है। शिवम दुबे पिछले मैच में 46 बनाए, तेवतिया ने पिछले मैच में 40 बनाए, तो थोड़े थोड़े धीरे धीरे ये भी गाड़ी लाइन पे आती हुई नजर आ रही है दोस्तों। अगर बॉलिंग की भी बात की जाए तो सबसे अच्छे रह रहे हैं इनके लिए चेतन साकरिया, जिन्होंने दो बार तीन तीन विकेट चटकाए। उसके बाद क्रिस मॉरिस भी अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, विकेट तो ले ही रहे, दो दो विकेट उन्होंने भी दो बार चटकाए थे। उनाडकट को पिछले मैच में शामिल नहीं किया, बट उन्होंने एक बार तीन विकेट चटकाए थे। मुस्तफिजुर भी ठीक ठाक ही गेंदबाजी कर रहे हैं दोस्तों, एक बार दो विकेट पिछले मैच में भी शायद से उन्होंने दो विकेट चटकाए थे। तो बॉलिंग में थोड़ा आरआर का पलटा भारी है, क्योंकि साकरिया और मॉरिस अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं। तो दोनों की तरफ से देखो दोस्तों, ज़्यादा गेंदबाजी ने बहुत इंप्रेस किया ऐसे नहीं, बट एटलीस्ट राजस्थान के पास साकरिया है जिन्होंने इंप्रेस किया है। तो चलिए अभी प्रोडे जो है प्रोबेबल प्लेइंग 11 की बात कर लेते हैं। केकेआर की तरफ से रहेंगे, ज़्यादा चेंजेस मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ केकेआर की तरफ से, क्योंकि ज़रूरत नहीं है। पिछले मैच अच्छी भले ही हारे बट अच्छी रही थी दोस्तों। नीतीश राणा, शुभमन गिल, राहुल त्रिपाठी रहेंगे जरूर, सुनील नरीन को भी वापस एक चांस मिल सकता है। इयन मॉर्गन कप्तान फॉर्म में नहीं है दोस्तों, पर बड़े प्लेयर है, कभी भी फॉर्म में आ सकते हैं, कभी भी रन स्कोर कर सकते हैं। दिनेश कार्तिक रहेंगे दोस्तों, आंद्रे रसेल जरूर रहेंगे, पैट कमिंस, प्रसिद्ध कृष्णा, वरुण चक्रवर्ती और कमलेश नागरकोटी को भी कल चांस मिल सकता है। तो ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं, बात करते हैं अभी राजस्थान रॉयल्स के प्रोबेबल इलेवन की। जॉस बटलर रहेंगे दोस्तों, मुझे नहीं पता मनन वोरा को कब तक चांसेस मिलने वाले, बट एटलीस्ट मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ एटलीस्ट कल तो किसी को चांस दे दो भाई, क्योंकि मनन वोरा अभी चार मैचेस फेल हो चुके हैं। चलिए किसी दूसरे को चांस दे दीजिए, कोई नया प्लेयर भी आप इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं। अगर यशस्वी जायसवाल को आपको नहीं खिलाना, किसी नए प्लेयर को चांस दे दीजिए, नहीं तो यशस्वी जायसवाल इनके पास एक अच्छे ऑप्शन है।
ठीक है, ज़्यादा बिग हिटर नहीं है दोस्तों, बट ऑफकोर्स बटलर के साथ वो पारी को अच्छी तरह से स्टार्ट दे सकते हैं। ट्राई करने में कोई दिक्कत नहीं, मनन वोरा वैसे भी फेल हो रहे हैं, बट पता नहीं क्यों चेंज नहीं हो रहा है। बट मेरे ख्याल से कल यशस्वी जायसवाल खेलते हुए नजर आएंगे। संजू सैमसन रहेंगे दोस्तों, शिवम दुबे रहेंगे, डेविड मिलर रहेंगे, रियान पराग, आप रियान पराग को भी ऊपर खिला सकते हैं राजस्थान रॉयल्स की तरफ से, बट वो भी इनकी तरफ से अभी तक होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। क्रिस मॉरिस रहेंगे दोस्तों, राहुल, राहुल तेवतिया रहेंगे, जयदेव उनाडकट या फिर श्रेयस गोपाल, दोनों में से एक को शामिल किया जाएगा। चेतन साकरिया और मुस्तफिजुर रहमान अपना टीम में स्थान रखेंगे दोस्तों। काम तो हॉट पिक्स की बात करते हैं आगे, के के आर की तरफ से मेरी तरफ से रहेंगे नीतीश राणा, त्रिपाठी रहेंगे दोस्तों, आंद्रे रसेल, पैट कमिंस और प्रसिद्ध कृष्णा, ये रहेंगे के के आर की तरफ से। वरुण को भी हम शामिल कर सकते हैं दोस्तों, वरुण भी मेरे टीम में जरूर रहेंगे, बट वही है कि टीम बैटिंग फर्स्ट कौन करती, सेकंड करती, करती है, उसके हिसाब से थोड़ा सा चेंजेस एक्सपेक्टेड है। संजू सैमसन रहेंगे दोस्तों राजस्थान रॉयल्स की तरफ से, दुबे, हाँ जरूर दुबे को हम ले सकते हैं बैटिंग में, अभी पिछले मैच में अच्छा टच में नजर आया, बॉलिंग भी कर सकते हैं दोस्तों, उनको भी शामिल कर सकते हैं। बटलर ऑफकोर्स रहेंगे, क्रिस मॉरिस और साकरिया। तो ये रहेंगे दोस्तों मेरे हॉट पिक्स, जिसमें बात करते अगर बेस्ट प्लेयर्स की बात करूँ तो मैं Nitish Rana, Sanju Samson, Andre Russell, mostly Pat Cummins और क्रिस मॉरिस, चेतन साकरिया, ये बेस्ट प्लेयर रहेंगे जिनको मैं ड्रॉप करना नहीं चाहूँगा दोस्तों। बाकी को ऑफकोर्स पॉइंट्स की अगर दिक्कत होती है तो ऊपर नीचे मैं कर सकता हूँ। तो ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और हमारा dream11 का टीम क्रिएट करते हैं जो विनिंग कॉम्बिनेशन साबित होना चाहिए। चलिए मैं dream11 के ऐप को स्विच कर रहा हूँ। जैसे कि मैं हर बार बताता हूँ, आज भी बता रहा हूँ कि आप ये टीम किसी और ऐप पे भी ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं दोस्तों, यहाँ पे जो कल का मैच है राजस्थान रॉयल्स वर्सेस कोलकाता, इस पे क्लिक करना है, इसको ओपन कर लेना है। ठीक है दोस्तों, टीम क्रिएट करना है, क्रिएट टीम पे क्लिक करूंगा। अभी आपको पता ही है विकेट कीपर बैट्समैन और ऑलराउंडर और बॉलर्स का एक अच्छा कॉम्बिनेशन, एक विनिंग कॉम्बिनेशन हमें तैयार करना होगा, जिसके लिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कीपर की तरफ से, विकेट कीपर की तरफ से। तो मेरे पास तीन अच्छे अच्छे ऑप्शन है दोस्तों, मैं दो के साथ अभी जाऊंगा, सैमसन और बटलर, तो दोनों को मैं शामिल कर लूंगा दोस्तों। बैट्समैन में आता हूं मैं, इयॉन मॉर्गन, डेविड मिलर दोनों के साथ नहीं जा रहा हूँ अभी। राणा, गिल, रियान पराग और मैं जाऊंगा राहुल त्रिपाठी के साथ, क्योंकि ये ज़्यादा बेटर परफॉर्म कर रहे हैं दोस्तों। बट ऑफकोर्स ये दोनों जो है बड़े प्लेयर्स है, कभी भी अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं, बट ऑफकोर्स मैं अब भी उनके साथ नहीं जा रहा हूँ, किसी और टीम में ज़रूर उनको ट्राई कर सकते हैं। तो ऑलराउंडर में जाता हूँ दोस्तों, रसेल, मॉरिस दोनों को ज़रूर शामिल कर लूँगा मैं। मैं शामिल करना चाहता हूँ तेवतिया को भी, बट अभी मैं उनको शामिल नहीं कर रहा हूँ, या फिर शिवम दुबे भी, क्योंकि हमने ऑलरेडी चार बैट्समैन दो विकेट कीपर ले लिए तो ऑलराउंडर हम तीन सिलेक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि तीन बॉलर लेना है दोस्तों हमें। तो बॉलिंग में चलते दोस्तों, पैट कमिंस को मैं शामिल कर लेता हूँ। अभी यहाँ पे मैं चेतन साकरिया को ज़रूर शामिल करूंगा और वरुण चक्रवर्ती को शामिल कर लूंगा। तो ये हो जाएगी मेरी बॉलिंग अटैक दोस्तों।
साकरिया, वरुण चक्रवर्ती और पैट कमिंस। पैट कमिंस अगर ना चाहे आप दोस्तों तो रहमान पे दाव लगा सकते हैं ज़रूर, या फिर प्रसिद्ध कृष्णा को भी शामिल कर सकते हैं। बट मेरे ख्याल से पैट कमिंस अभी बैटिंग भी कर रहे हैं तो पॉइंट्स ज़्यादा दे सकते हैं, ज़रूरत पड़ने पर बैटिंग भी कर सकते हैं। तो टीम प्रीव्यू कर लेते हैं दोस्तों। बटलर रहेंगे, सैमसन रहेंगे, यहाँ पे मैंने दिनेश कार्तिक को शामिल नहीं किया है, नीतीश राणा, राहुल त्रिपाठी, शुभमन गिल और रियान पराग। तो दोस्तों यहाँ पे आंद्रे रसेल, क्रिस मॉरिस, ये दो मेरे ऑलराउंडर रहेंगे। पैट कमिंस, चक्रवर्ती और साकरिया, ये मेरे तीनों बॉलर रहेंगे दोस्तों। तो देखिए अभी dream11 ने ये मतलब हर बार ही करते, देखिए यहाँ पे देखिए रियान पराग के भी पॉइंट बढ़ गए और चेतन साकरिया के भी 8.5 पॉइंट्स हो गए। तो ये गलत है, लेकिन क्या कर सकते हैं दोस्तों, क्योंकि पॉइंट बढ़ जाते हैं तो फिर हमें टीम चॉइस करने में दिक्कत हो जाती है। तो ठीक है, कंटिन्यू करते हैं। जब सबसे अच्छे जो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए चॉइसेस है उनकी बात करते हैं दोस्तों। तो मेरे ख्याल से सबसे अच्छे चॉइस है इसमें सबसे पहले राणा जी आते हैं, बटलर आते हैं, सैमसन आते हैं और आंद्रे रसेल भी आते हैं दोस्तों, क्योंकि आंद्रे रसेल बैटिंग में अभी आ चुके हैं फॉर्म में और बॉलिंग में भी, बॉलिंग तो मिलती है उनको, कभी एक आध विकेट भी चटका सकते हैं, तो अच्छे शामिल हो सक साबित हो सकते हैं दोस्तों। अगर आपको गिल को लगाना है तो गिल को आप वाइस कैप्टन के लिए ट्राई कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि आंद्रे रसेल को आप कप्तान बना सकते हैं, आप वाइस कैप्टन के लिए जा सकते हैं सैमसन पे, या फिर आप कैप्टन सैमसन को बना सकते हैं, वाइस कैप्टन रसेल को भी ट्राई कर सकते हैं। या फिर और एक सबसे बेटर ऑप्शन रहेगा राणा जी और सैमसन, ये भी एक बेटर ऑप्शन रहेगा दोस्तों, क्योंकि राणा ऑलरेडी फॉर्म में है, भले पिछले मैच में ज़्यादा कुछ नहीं कर पाए बट उसके जो पिछले तीनों मैच थे बहुत अच्छी बैटिंग की थी दोस्तों। या फिर सैमसन और नीतीश राणा, बट दोस्तों सैमसन पे ज़्यादा ट्रस्ट मत करिए, क्योंकि उनका हर बार का है कि फर्स्ट दो तीन मैचेस अच्छा खेलते, बाद में फेल होते, फिर से फॉर्म में आते। तो मैं सैमसन पे ज़्यादा ट्रस्ट नहीं करूँगा, वाइस कैप्टन के लिए जाऊँगा उनके साथ, क्योंकि ज़रूरत है दोस्तों टीम को जीत की और कप्तानी पारी उनको खेलना होगा, तो थोड़ा सा संभल के खेलेंगे तो मेरे ख्याल से लंबा खेल सकते हैं। और दोस्तों बटलर के साथ भी हम जा सकते हैं, नीतीश राणा और बटलर के साथ, captain Buttler Nitish Rana vice captain, या फिर उल्टा भी हम ज़रूर लगा सकते हैं नीतीश राणा और बटलर के साथ। तो त्रिपाठी रियान पराग ज़रूरत नहीं है उनके साथ कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए जाने की दोस्तों, बट ऑफकोर्स अगर रिस्क लेना चाहते हैं तो आप वो भी ट्राई कर सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, ये रहेंगे सबसे बेटर कॉम्बिनेशन मेरे लिए। कैप्टन वाइस कैप्टन के मैं टीम को सेव कर लेता हूँ और क्रिएट करता हूँ दूसरा टीम, और एक कॉम्बिनेशन देख लेंगे दोस्तों। अभी हम यहाँ पे जाएंगे, तीनों कीपर्स को मैं शामिल कर रहा हूँ। यहाँ पे मेरे लिए आ जाएंगे मिलर इन हो जाएंगे, राणे इन हो जाएंगे दोस्तों, और शुभमन गिल को मैं यहाँ पे ड्रॉप कर रहा हूँ। यहाँ पे जाऊँगा मैं त्रिपाठी के साथ और रियान पराग के साथ। शुभमन गिल को मैं अभी शामिल नहीं कर रहा हूँ।
क्योंकि पॉइंट्स का दिक्कत हो सकता है, ट्राई करते हैं। और यहाँ पे देखिए रसेल या मॉरिस दोनों में से एक को ही ले पा रहा हूँ। चलिए यहाँ से मैं जाता हूँ, जैसे त्रिपाठी या पराग में से मैं त्रिपाठी को हटा रहा हूँ, मॉरिस के साथ जा रहा हूँ, क्योंकि मुझे ऑलराउंडर नहीं छोड़ने हैं दोस्तों, बैटिंग बॉलिंग दोनों में काम आ सकते हैं। तो यहाँ पे जाएंगे पैट कमिंस को फिर से मैं शामिल कर लूँगा। यहाँ पे जाऊँगा मैं साकरिया चक्रवर्ती, इनको ही शामिल रखूँगा, यही मेरे तीनों बेस्ट रहेंगे। बट आप चाहे तो किसी और पे भी दाव लगा सकते हैं, जैसे रहमान या फिर प्रसिद्ध कृष्णा, बट ये ज़्यादा बेटर ऑप्शन दिख रहे हैं दोस्तों। तो आप चक्रवर्ती की जगह चाहे तो प्रसिद्ध कृष्णा पे दाव लगा सकते हैं। बट वानखेड़े का स्टेडियम है दोस्तों, ज़्यादा बॉलिंग से कुछ उम्मीद मत कीजिए। अभी देखिए क्योंकि कल इन्होंने लास्ट टाइम ना कमलेश को खिलाया था, ज़रूरत पड़े तो आप कमलेश को भी किसी एक ट्रिप में ट्राई कर सकते हैं, बट मैं अभी उनको ट्राई नहीं कर रहा हूँ। तो ये रहेगा दोस्तों टीम प्रीव्यू। कार्तिक रहेंगे दोस्तों, यहाँ पे देखिए इन किया है मैंने कार्तिक को, बटलर को और मैंने प्रसिद्ध कृष्णा को इन किया है। ये तीन नए जो है मैंने चेंजेस किए हैं दोस्तों। तो बाकी तो बटलर सैमसन सेम रहेंगे, राणा और पराग रहेंगे दोस्तों, आंद्रे रसेल मॉरिस भी कायम हाँ, शामिल रहेंगे, पैट कमिंस, साकरिया और प्रसिद्ध कृष्णा, ये रहेगी दूसरी टीम दोस्तों। Of course captain vice captain के लिए कोई चेंजेस नहीं, बट चाहे आप तो आप जा सकते हैं कैप्टन के साथ राणा और वाइस कैप्टन अगर आपको लगता है तो आप डेविड मिलर को वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं, या उल्टा ये ज़्यादा सजेस्टेड नहीं है, बट ये भी एक थोड़ा रिस्की रहेगा क्योंकि मिलर टच में तो दिखे थे दोस्तों, ठीक है भले ही पिछले मैच में फेल हो गए बट टच में थे दोस्तों, बट ये ज़्यादा बेटर कॉम्बिनेशन आपके लिए रहेगा। तो और एक टीम में दिखा दूंगा दोस्तों। चलिए आज का आखिरी टीम का कॉम्बिनेशन देखते हैं। अभी मैं कार्तिक के साथ नहीं जाऊंगा वापस, यहाँ पे मैं मॉर्गन के साथ जाना चाहिए नहीं चाहिए, मुझे नहीं लग रहा है कि हमने मॉर्गन के साथ जाना चाहिए। नीतीश राणा, शुभमन गिल वापस आ जाएंगे, रियान पराग रहेंगे मेरे, और त्रिपाठी इनको भी शामिल कर लूँगा दोस्तों। और अभी मॉर्गन और डेविड मिलर दोनों में से एक को शामिल करेंगे। चलिए जाते हैं मॉर्गन के साथ, क्योंकि मैदान छोटा है दोस्तों, वानखेड़े का स्टेडियम है, बैटिंग पीछे मेरे ख्याल से कल हो सकता है कि मॉर्गन टच में आ जाए, अच्छा स्कोर कर दे। तो रसेल और मॉरिस रहेंगे, मुझे रखना है रसेल और मॉरिस को। चलिए मैं सैमसन को हटा रहा हूँ, यहाँ पे मॉरिस रहेंगे। और बॉलिंग में वापस पैट कमिंस को नहीं हटाते दोस्तों, क्योंकि ठीक है बॉलिंग नहीं बैटिंग में काम आ सकते। पिछले मैच में अच्छी बैटिंग की तो ज़रूरत पड़ने पे ज़रूर वो हमारे लिए बैटिंग में भी रन स्कोर कर सकते हैं। तो यहाँ पे रहेंगे दोस्तों मेरे लिए आ, साकरिया को मैं ज़रूर शामिल रखूँगा दोस्तों, सब टीम में शामिल रख रहा हूँ उनको। और, और एक कोई ऑप्शन चाहिए आपको तो मैं जाऊंगा इस टीम के लिए मुस्तफिजुर रहमान के साथ। टीम प्रीव्यू करता हूँ दोस्तों। देखिए यहाँ पे क्या क्या चेंजेस किए हैं मैंने। यहाँ पे बैटिंग ज़्यादा बढ़ा ली दोस्तों। देखिए पांच बैट्समैन टोटल, पांच बैट्समैन। मैंने यहाँ से कार्तिक और सैमसन दोनों को हटा दिया है। रिस्क है दोस्तों ऑफकोर्स, बट तीसरा टीम जो है उसमें थोड़ा सा मैं रिस्क हमेशा लेता हूँ। और कल तो मेरा तीसरा टीम ही ज़्यादा बेटर रहा था दोस्तों, जिसमें सिराज वगैरह भी मैंने शामिल किए थे हमारे और किसने तीन विकेट लिया था, हर्षल पटेल भी शामिल थे, वो ज़्यादा रिस्की था। आज का भी जो पांच बॉलर मैंने शामिल किया था वो भी रिस्की है, बट वो भी अच्छा जा रहा है। तो देखिए यहाँ पे रहमान इन हो गए दोस्तों, यहाँ पे गिल वापस इन हो गए, मॉर्गन एक इन हो गए यहाँ पे। तो यहाँ पे तीन चार चेंजेस ये रहे दोस्तों। सैमसन नहीं है ज़रूर इस टीम में, तो थोड़ा सा रिस्क तो है, बट आप चाहे तो सैमसन के साथ भी जा सकते हैं, बट उसके लिए आपको फिर निकालना होगा पराग को और जाएंगे आप सैमसन के साथ। तो ये एक टीम बन जाएगी ऐसे। पराग को मैं हटा दिया और सैमसन के साथ गया, क्योंकि सैमसन ज़्यादा ऊपर बल्लेबाजी को आते हैं दोस्तों, तो इसी वजह से हम उनके साथ भी जा सकते हैं। तो ये बन जाएगी तीसरी टीम, चौथी भी कह सकते हैं आप, ये एक टीम बच जाएगी दोस्तों, ये भी आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, आई होप वीडियोस प्रेडिक्शन और जो टीम्स है आपको पसंद आए और आपके लिए कुछ ना कुछ अच्छा परफॉर्म ज़रूर करे। और ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही। फिर से एक बार बता दूं, अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है मेरा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले ताकि मेरे जो वीडियोस अपलोड होते हैं उसके नोटिफिकेशन आपको आए और आप कोई भी वीडियो मिस ना करें। और एक बार बता दूं, Telegram का ग्रुप क्रिएट हो चुका है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ज्वाइन कर लीजिए ताकि रन टाइम अगर चेंजेस रिक्वायर्ड है तो मैं आप तक वो पहुंचा सकूं। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही। All the best, thank you.